नमस्कार आप देख रहे हैं न्यू स्टेट उत्रप्रदेश उत्राखंड और मैं हूँ आपके साथ आश्री मातियागी चले बुल्टिन के शर्वात करते हैं आज की तीन बड़ी खबरों के साथ जी हाँ आज सीम योगी का पचासवा जनम दिवस है इस मौके पर पूरे प्रदेश बर में कई कारिक्रोमों को आयूजन किया गया है महीं दूसरी तस्वीर आप देख रहे हैं जो आज की दूसरी बड़ी खबर संद कभी नगर से जहां राश्ट्रपती रामनाद कोविंद आज काई कारिक्रमों में शामिल होंगे महीं कानपुर हिंसा मामले में सियम योगी के सक्त निर्देश के बाद उपद्रव्यों के खिलाफ कारवाई जो है वो तेज हो गई है ये तीसरी बड़ी खबर है जिस पर निगाह आप पूरे तीनों खबरों को विस्तार से आपको आगे बताएंगे तो आज मुख्यवंतरी योगी आदितनात का पचासवा जनम दिवस है जिस पर खास तैयारी यहाँ पर की गए उनके जनम दिन से पहले पूर्वसंधिया पर महागंगा आरती यहाँ पर हुई दूसरी तस्वीर यूपी दौरे पर है राश्रफती रामनात कोविंद और आज इसी कड़ी में संद कभी नगर पहुंचेंगे तमाम तैयारी प्रशासन की तरफ से कर ली गई है तीसरी तस्वीर हम आपको दिखा रहे कानपूर हिंसा में किस तरह से ताबर तोड एक्शन पुलिस की तरह से किये जा रहे है और आप जो मास्टर माइंड जिस हाथ आश्मी का नाम सामने आ रहा था वो पुलिस गिरफ्त में है और उसे पूछताच की जा रही है तो इन तीन बड़ी खबरों पर हमारी खास निगाहा रहेगी विस्तार से पुरी जानकारी आपको देंगे इन तीनों खबरों तो सीम योगी आदितनाद का पचासवा जरम दिन है आज और जरम दिन के मौके पर प्रदेश भर में कारिक्रम आयुजित के जाएंगे तो जरम दिमस की पूर्वसंदिया पर काशी में महा आर्थी हुई आयोध्या में एक्क्यावन सो किलो ग्राम का केक कटेगा लाखो लोग हनुमान चालिसा का पार्ट करेंगे अज अपना पचासवा जनम दिवस बना रहे हैं मौके मंत्री योग्या दिवस के मौके पर प्रदेश भर में अलग अलग कारिक्रम और ये डिप्टे सियम केशिप्रसाद मौरे ने ट्वेट कर उन्हें बधाई दी सियम योगी को जनम दिन की बहुत बहुत बधाई तो य ट्वेट कर उनके जनम दिवस पर उनकी दिरगायू और साथी उनकी उन्हें शुप कामनाय थी और सदैस्वस्त और प्रसंद रहें तो उनके अच्छे स्वास्त है की कामना उन्होंने की दिरगायू की कामना की तो साथी उन्हें जनम दिवस की बहुत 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 बहु तो सियम योगी का आज पाचवा जनम दिन है और ये तीन तस्विर हम आपके टीवी स्क्रीन पर आप दिखाएंगे सियम योगी के यो जनम दिवस को लेकर किस तरह की खास तयारी है तो आपको ये तीन तस्विर है आपके टीवी स्क्रीन पर दिखा रहे हम तो सिम के जनम दिन को लेकर किस तरह से जश्न का माहूल और जश्न का माहूल आज से नहीं कल शाम से ही शुरू हो गया था जनम दिन की पोर्व संध्या में काशी में असी घाट पर महा आर्थी की गई जिसमें सिम योगी के लंबी उम्र की प्राटना हुई वह इस दोरान लोगों का उत्सहा भी देखते बन रहा था गंगा के तट पर खड़ा बुल्डोजर अपने आप में आकरश्रक लग रहा था लोग वहां सेलपी लेते नजर आए मुक्यमंत्री योगी अदितनात के बड़े से कट आउट के साथ वह इस खास मौके को और बहुत खास बनाने के लिए आयोध्या में भी विशेश तैयारी की गई है तो सियम के जनम दिन के इस खास मौके पर एक्क्यावन सो किलो का केक काटने के लिए साथ ही साथ लाखो लोग सियम योगी के लिए हनुमान चालिसा का पार्ट करते नजर आएंगे तो देखें किस तरह से इन तीन तस्वीरों के जरीए आपको जशनी का माहौल दिखा रहा है तो सियम योगी के जनम दिवस की पूर्वसंधिया से पहले वारणसी में घंगा आर्ती की गई और बुल्डूजर के साथ विशेश आर्ती की गई हिंदू युवा वाहिनी कारेकरताओं ने भगवा गुबारों से बुल्डूजर को सजाया हुआ था असी घाट पर काफी भीर देखें यही वज़ा है कि गई आर्ती यहां पर की जा रही है इतनी प्रशंसक यहां पर उत्सा है यह कही न कही कापी उत्साह वर्टक नजारा और जाधर जानकारी के लिए रुकरेंगे संबदाता अबिनाश का अबिनाश रास्यम योगी का पचासवा जनम दिवस आयोध्या में इस खास अफ़तर को और खास बनाने की विशेश तैयारी है उसके बारे में जानकारी दिवस को क्या तैयारी है देखिया आश्मा वैसे तो योगी आधितिनाथ खुद अपना जनम दिन नहीं मनाते हैं लेकिन उनके जो लाखो सपोर्टर्स और समर्थक हैं वो बहुत ही धूमधाम से उनके जनम दिवस को मनाते हैं और आज आयोधिया में भी इसी कड़ी में एक कारिकरम रखा गया है जो कैसर गर्णज के भाजपा के सांसत हैं इस पूरे कारिकरम में पांच लाख लोग शामिल होंगे और सभी लोग एक साथ हनुमान चाली सा पढ़ेंगे हलाकि अगर हम थोड़ा सा पीछे जाएं आश्मात तो चुकी देखिए इस से पहले जब राज शाकरे ने कहा था कि वो पांच जून को आयोधिया जाएंगे जिसके बाद बिजबूचर सरण सिंग ने राज शाकरे का विरूध करते हुए कहा कि अगर वो आयोधिया आते ह हैं तो वो उनका विरूध करेंगे और उन्होंने अपने समर्थकों को से अपील की थी कि पांच जून को आयोधिया पहुंचे जादा जादा संख्या में हालाकि बाद मेराज ठाकरे ने मना कर दिया था तो चुकी वो उनका पहले से कारिक्रम था लेकिन हाँ बाद में उन मंत्री जी का जन दिन है इसके लिए हम लोगों ने वारे नसीं के शनी मंदिर में चपन भोग लगाए हैं तत्रा फोम किया है इश्वर से कार्तना है कि वो यचश्वी रहे हमारे प्रदेश को सच्चाई और अच्चाई की राह पर ले चले और इसी प्रकार हम सब भी उनके साथ चलके सच्चाई और अच्चाई की राह पर अच्छे नागरिक पज़िदेश की हम लोगों ने शनी मंदिर में पूजा किया है, भूम किया है, इश्वर को छप्टन भोग लगाया है, तथा सब ने मिलकर प्रार्टना किया है, कि हमारे मुख्य मंत्री जी आगे भी इसी तरह हमारा मार्व दर्शन करते रहे है। तो देखे, तस्वीर आप देख रहे हैं, उसे पहले आपने प्रतिक्रियाए भी तुरी कि किस तरह से जो लोग है, उनका कहना है, कि उनके विचारों पर, उनके जो उमीदें, उनके जो विश्वास पर खड़ा उतरे हैं मुख्य मंत्री योग्या विपनात, और वो उत्तर देश का चौतरफा विकास कर रहा है, और विकास आगे भी जारी रहे, इसी को लेकर चाहे वो हवाल यग्ये हो, यहाँ पर उनके चहरी की रंगूली उकेर कर हो, या बंगंगा महा आरती हो, यह तमाम अद्रिशे इस बात को जाहर करते हैं अविनाश, कि कितना फ्रेम और क इतना विश्वास लोगों को, कि यह विकास की जो रहा आगे बढ़ाई है, मुक्यमंत्री योगी आदितनाते वो यूह ही आगे बढ़ती रहे हैं। जापा हुआ और यहीं वज़ा है कि असुवर से ही चाहें आम की बात करें या फिर किसी खास की बात करें, हर कोई योगी आदितनात को उनके जन्दिवस की बढ़ाई दे रहा है। और हनुमान गढ़ी में जाकर वहाँ पर जो सांसद हैं वो भोग लगाएंगे और उसके बाद जो तमान समर्थक होंगे बिजबुचाट सरण सिंग के जो फॉल्वर्स हैं और जो योगी आदितनात के सपोर्टर्स हैं वो एक साथ वहाँ पर हनुमान चलीसा का पार्ट कर बिलकुल तो बेशक वो खुद अपने जनम दिन को ना मनाते हूं लेकिन लोगों का प्यार है लोगों का ये विश्वास है और यही वज़ा है कि दिलों में राज करने वाले मुक्तिमंत्री हो गया अदितनात को लेकर जो उनकी प्रशन सक है समर्थक के वो काफी उत्साब और हमारे निरंतर प्रयास ने बनाया है घड़ी को भारत का नमबर वन डिटर्जिन पाड़र पहले इस्तमाल करे फिर विश्वास करे क्लास एक ही गंटेगी है पर इसके पीछे मेरी मैनत कई सालों की है यह मेरी तयारी तुम्हारी पूरी तयारी के लिए अमझे?